आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
हमारे पास क्वेश्चन है कि cathode rays have same charge to mass ratio as of alpha particle, beta rays, anode rays और प्रोटॉन्स। इन चारों में से किसके समान होता है हमारा E by M ratio cathode rays का, ठीक है। तो Cathode rays की बात करें अगर हम, तो क्या होती हैं Cathode rays? हमारा जो सी आर टी ट्यूब होता है, कैथोड रे ट्यूब होता है, उसमें हमारी कैथोड से एमिट होते हैं और एनोड तक जाता है हमारा क्या, एक इलेक्ट्रॉन्स की बीम, उसको हम क्या कहते हैं, Cathode rays कहते हैं, ठीक। तो Cathode rays क्या है बेसिकली हमारा इलेक्ट्रॉन से कंसिस्ट है। तो इलेक्ट्रॉन का जो, जो ई बाई एम रेशियो होगा वो हमारा कैथोड, Cathode rays का होगा, ठीक। तो अगर हम देखें अल्फा पार्टिकल, अल्फा पार्टिकल क्या होता है हमारा, हीलियम प्लस टू, ठीक है, हीलियम प्लस टू होता है। तो हीलियम प्लस टू के इक्वल तो होगा नहीं इलेक्ट्रॉन का ई बाई एम, ठीक है, क्योंकि इसका, इसका चार्ज भी अलग है, ठीक। इसका चार्ज क्या है, टू ई के इक्वल है, और मास क्या है इसका, हीलियम में क्या होता है हमारे पास, हीलियम का एटॉमिक नंबर होता है हमारा कितना, टू, ठीक। तो इसमें जो इसका मास कितना होता है हमारा, मास होता है इसका फोर, ठीक है। तो इसमें क्या हमारे पास दो प्रोटॉन्स हैं और दो न्यूट्रॉन्स हैं, ठीक है। तो इसके मास की अगर बात करें हम, तो मास भी इसका कहीं से कहीं इक्वल नहीं होगा इलेक्ट्रॉन से। तो जो हमारा इसमें, अ, इसका क्या मास हो गया हमारा टू पी, मतलब बेसिकली फोर प्रोटॉन्स के इक्वल इसका मास हो गया, क्योंकि प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का हमारा जो मास होता है वो नियरली सेम होता है, ठीक। इलेक्ट्रॉन का मास काफ़ी कम होता है, ठीक। अब इस पे क्या मास भी ज़्यादा है और, उम, चार्ज भी ज़्यादा है, ठीक, वो भी डबल से नहीं, हमारा चार्ज तो डबल है लेकिन मास क्या है हमारा चार्ज इससे ज़्यादा होगा, क्योंकि प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन के मास में बहुत ही ह्यूज डिफरेंस होता है, ठीक। तो अल्फा पार्टिकल के इक्वल नहीं हो सकता इसका मास भी रेशियो, ठीक। बीटा रेज की बात करें तो बीटा रेज क्या होती है हमारी, ठीक, रेडियो एक्टिव डिके के टाइम पे हमारे पास इलेक्ट्रॉन्स की रेज होती हैं, वो होती है हमारी बीटा रेज, ठीक है। तो बीटा रेज हमारी इलेक्ट्रॉन से कंसिस्ट है, Cathode rays भी हमारी इलेक्ट्रॉन से कंसिस्ट है, ठीक है। तो जो ई बाई एम रेशियो होगा वो Cathode rays का और बीटा रेज का सेम होना चाहिए, क्योंकि दोनों ही इलेक्ट्रॉन से कंसिस्ट है। E by E by M दोनों का सेम होगा, चार्ज दोनों पे सेम होगा, मास दोनों का सेम होगा, ठीक। तो बीटा रेज हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा इसमें। एनोड रेज की बात कर लेते हैं हम, तो एनोड रेज क्या होती है हमारे पास, तो एनोड रेज क्या होती है हमारी बेसिकली बीम ऑफ हमारे आयनाइज्ड, आयनाइज्ड कोई भी एटम है, ठीक, एक एम मान लिया हमने प्लस, ठीक, एम प्लस की बीम है, ठीक है, उसकी वो एनोड रेज है हमारी एक अपनी पर्सनल, ठीक। और एनोड रेज का जो ई बाई एम होता है, ठीक, वो क्या डिफरेंट होता है, डिफरेंट फॉर डिफरेंट गैसेस, ठीक है, डिफरेंट गैसेस के लिए इसका ई बाई एम डिफरेंट होता है एनोड रेज का, क्योंकि हमारे पास कोई भी हो सकता है, हीलियम की हीलियम की बीम है या फिर लिथियम की या फिर किसी भी किसी भी गैस की बीम है, ठीक, वो होती है हमारी एनोड रेज होती हैं। तो उसके में हमारा जो चार्ज होता है वो भी वेरी कर सकता है और हमारा जो मास होगा वो भी वेरी कर सकता है, ठीक। तो एनोड रेज के भी इक्वल नहीं होगा। और प्रोटॉन्स की बात करें तो प्रोटॉन्स के भी इक्वल नहीं होगा, क्योंकि प्रोटॉन्स पे मास तो हमारा प्लस ई होता है, ठीक, लेकिन इसका मास हाईली बहुत ज़्यादा होता है हमारा इलेक्ट्रॉन से, ठीक, तो ये भी नहीं होगा। हमारा राइट आंसर जो होगा सिर्फ वो होगा बीटा रेज, ठीक है, बी ऑप्शन हमारा करेक्ट होगा, ठीक है, thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।